पांच अगस 2020 में जब पीम मोदी ने आयोध्या में राम मंदिर का भूमी पूजन किया था तो सारा देश भगवान राम की भक्ती में लीन हो गया था आपको बता दें कि 25 सितंबर 1990 को गुजरात के सोबनात मंदिर से जो रत यात्रा निकली थी उस रत के सार्थी भी पीम मोदी थे लेकिन भगवान राम के लिए शुरू हुई इस रत यात्रा को बिहार में लालू यादव की सरकार ने रोक तो लिया पर इस रत यात्रा ने राम मंदिर की जो लौ जलाई थी वो 2020 में 5 अगस्त के दिन राम मंदिर के भूमी पूजन के सार्थ पूरी हुई थी पूरे देश की भावनाएं राम मंदिर आंदोलन से इस तरह जोड़ गई थी कि हर कोई बस मंदिर को बनते हुए देखना चाह रहा था उस समय भी जब रत यात्रा रोकी गई थी तब पियम मोदी ने ये कसम खाई थी कि वापस लोट कर अयोध्या आएंगे उस समय शायद ही किसी ने ये सोचा होगा कि पियम मोदी ही भगवान राम के मंदिर का भूमी पूजन करेंगे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राम मंदिर निर्मान का काम शुरू हो चुका है और 2023 तक मंदिर बन कर तैयार हो जाएगा चैश्री राम